नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम जानेंगे कि किस प्रकार से हम डाटा किसी दूसरी फाइल से Import कर सकते हैं। तो आपको इस्तेमाल करना होगा फाइल के मेनू में Import ऑप्शन को। तो देखिए ज़रा वो कैसे इस्तेमाल की जा सकती है। देखिए, हम फाइल मेनू पे जाएंगे, लेफ्ट क्लिक करके हम तीसरी ऑप्शन है Import data की, उसका इस्तेमाल करेंगे। Import data के बाद आपका डाटा जिस भी तरह की फाइल में पड़ा हुआ है, आप उस फाइल का चुनाव यहाँ से कर सकते हैं। मान लीजिए मेरा डाटा excel की फाइल में पड़ा है, तो मैं excel file का चुनाव करूँगा। देखिए, जैसे ही मैंने excel को चुना, अब मुझसे ये इंटरफेस पूछ रहा है कि आपकी excel file, ये देखिए फाइल टाइप जो पूछ रहा है कि आपकी excel file कहाँ पर पड़ी हुई है, आप उसको ढूंढकर ओपन का बटन दबा दीजिए। तो देखिए मेरा डाटा जो है जिस फाइल में पड़ा हुआ है, मैं उसको ढूंढ लेता हूँ और उसको यहाँ पर ओपन कर देना चाहूँगा। मान लीजिए कि हम इस प्रकार का डाटा जो है वो अंकित करना चाहेंगे। तो data view में आप देखिए, लाने से पहले हमें पूछ रहा है इंटरफेस के शीट नंबर एक में पड़े हुए इस रेंज से हम डाटा उठाएंगे और उसका प्रीव्यू भी आपको ये दिखा रहा है। इसमें हम कई तरह की ऑप्शंस का उपयोग कर सकते हैं कि read the variable names from the first row of the data, percentage of the values that determine the data type, ये 95% वैल्यूज़ पड़ी हैं। रिमूव लीडिंग स्पेस का ऑप्शन हम चुनाव कर सकते हैं और रीड रिमूव ट्रेलिंग स्पेसेस भी अगर हमारे स्ट्रिंग में पड़े हैं तो उनका भी हम चुनाव यहाँ कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ऐसा करने के बाद आप ये ओके बटन जो है नीचे ब्लू कलर का, इसको दबा दीजिए और आपका डाटा आने के लिए अगला स्टेप यहाँ पर शुरू हो जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे ही हमने ये Import बटन के बाद ओके बटन क्लिक किया तो हमारा डाटा जो है वो data view के अंदर जो कि ग्रे कलर का दिख रहा है उसमें आ चुका है और सारे हेडर्स जो हैं वो यहाँ दिखाई देने लग गए हैं और डाटा वैल्यूज़ जो हैं वो मुझे नीचे की तरफ दिखाई दे रही हैं। देखिए, इस डाटा के Import होने के बाद अगर आपको दिखे कि कुछ रोज़ जो हैं वो खाली हैं तो आप उन पे राइट क्लिक करके, सिलेक्ट करके राइट क्लिक करके आप उन्हें कट कर दीजिए और अनवांटेड डाटा जो है उसको वहाँ से रिमूव कर लीजिए। तो डाटा आने के साथ साथ अगर आप वेरिएबल व्यू में जाकर देखेंगे तो आपको दिखेगा कि सभी डाटा के वेरिएबल्स के नाम जो हैं वो भी यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं और उनका टाइप भी नज़र आ रहा है।
तो जैसा SPSS को लगा उसने उसी प्रकार के स्केल के साथ इसको एसोसिएट भी कर दिया है। यदि यहाँ पर भी आपको लगे कि कुछ वेरिएबल्स जो हैं वो एक्स्ट्रा इस्तेमाल हो रहे हैं तो आप उनको भी सिलेक्ट करके आप डिलीट कर सकते हैं और राइट क्लिक करके क्लियर बटन दबाएंगे
तो ये सारा जो वेरिएबल्स हैं जो नहीं होने चाहिए वो वहाँ से हट जाएंगे। कंफर्म करने के लिए आप डाटा व्यू में जाकर दोबारा देख सकते हैं कि आपके जो
वेरिएबल्स आखिरी वेरिएबल के बाद आगे के वेरिएबल्स जो थे जो नहीं चाहिए थे वो अब हाँ यहाँ से हट चुके हैं। तो दोस्तों इस प्रकार आप Excel file से डाटा को Import करके आप डाटा व्यू को जनरेट कर सकते हैं। आशा करता हूँ आपको वीडियो आसानी से समझ में आ गया होगा। आप प्लीज़ देखते रहिए चैनल को और लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए अगर आप जानना चाहते हैं SPSS। धन्यवाद।